तो पहले हम फ्रेस्ट चिकन में कड़ यानि की दही डालेंगे उसके बाद हम एक एक करके मसाला डालते जाएंगे यह है जैसे दिखाया गया है शाही गरम मसाला फिर आप लोगों को मिलाना होगा ये जो सारे मसाले दिखाया जा रहा है किविन पाउडर, साहिगर, मसला, कश्मीरी, मिर्च और बाकी सारे चीजे ये सब मिलाना पड़ेगा फिर हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट विच वेरी इंपोर्टन प्लीज रानल मत भूली उसको और नमक जो की हर खाने के लिए ज़रुरी तो है मैं और क्या बोलू ये अब ही डाला जा रहा है किश्मीरी मिर्च जो की मैंने पहले बोल दिया होगा अभी हम इसको मिक्स करते हैं बहुत ॉइंजर अगर आपको पूछना है कि कौन मिला रहा है ये ये मैनी मॉम मिला रहे इसको अच्छे समेश करेंगे mix करेंगे बहुत अच्छी से mix होने के बाद हम इसको जाके रखेंगे fridge में छे घंटे minimum के लिए मैं हमने पूरा दिन रख दिया था क्योंकि यह हमने plan किया था डिनर में बनाएंगे तो अब फिर हम जो करेंगे वो है इसको मैदे में मिलाएंगे अच्छी से मैदा कोट करेंगे एक layer बना देंगे इसके उपर अच्छी से मैदा कोट करके इसके बाद उस piece को हम रखेंगे ठंडे पानी में fridge का cold water में 5 seconds के लिए मैं गिन रही हूँ 5 seconds फिर इसको उठा के हम फिर से उसको रखेंगे मैदे में एन उसको फिर से हम मैदे में कोट करेंगे इसके अच्छी से कोट करने के बाद फिर उसको हम fry करेंगे यह जैसे आप देख लिए हो अच्छी जिफाई होरा बहुत अच्छी जिफाई करना होगा बन गया हमारा चिकन केफ सी चिकन